व्हाट्सअप गाइस, आज हम देखने वाले हैं सब कुछ दाव पर लगा है, big expectations from Virat Kohli and Bumrah. तो पूरे मैच की प्लेइंग 11 के ऊपर भी बात होगी, क्या हो सकती है तो उस पर बात करेंगे, और मैच के रिलेटेड जो भी लेटेस्ट न्यूज आई होंगी तो करते हैं साथ में एंजॉय। ab cricinfo channel से वीडियो है, चैनल तो प्लीज सब्सक्राइब, वीडियो कर दे लाइक। 1 2 3 गो।
क्या देख रहा है भाई? वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, खींच के रखो मीटर, ढील मत दिया करो।
यस उस्ताद होनी हो
नमस्कार भाई लोगों, तुम लोगों को ऐसा नहीं लग रहा है हमारी Australia से फटी हुई है, Australia की हमसे फटी हुई है।
ये,
और ये, ये टुल्ला भाई, इसको बता दो टी ट्वेंटी खत्म हो चुका है पाकिस्तान वाला, और तू था भी नहीं उसमें, और ये टी ट्वेंटी के कीड़े टेस्ट में मत निकालियो। सत्रह को सोया नहीं रात भर, अठारह को भी तू न आई नजर, उन्नीस को मैं दीवाना हुआ, बीस को घर से रवाना हुआ।
अरे और गाने ही बना दिया उस पे।
गलियों में गलियों में, ये गाना आगे ऐसे है।
अरे बोल ना।
नवंबर का ही महीना हो, सामने Australia हो, कपड़े चेंज हो, मतलब टेस्ट क्रिकेट हो, और Australia को Australia के घर में ठोक दें तो कैसा रहेगा? ये प्लेन कैसा है भाई लोगों? लाइक सब्सक्राइब करके जल्दी आ जाओ।
बात तो सही है, बात तो बिल्कुल सही है। कंफ्यूज
travis head उन्नीस नवंबर और उसका भाई गोडे रख रख के शॉट मारना, ये खत्म ही नहीं हो पा रहा है।
प्रैक्टिस के पे वो आई होंगी ना,
अभी अभी मैं टुल्ले की बैटिंग देख के आ रहा हूं भाई नेट्स में, वो बंदा टेस्ट को टेस्ट की तरह खेल ही नहीं रहा है, वो ऐसा लग रहा है जैसे टी ट्वेंटी की तैयारी कर रहा है भाई।
समझ ही नहीं रहा कुछ भी।
बट चलो कोई नहीं यार, घबराओ मत भाइयों। देखो हम ट्रेविस टुल्ले से दो तीन बारी पिल चुके हैं, क्या पता हम लोगों को अकल आ ही गई हो, ऐसा भी हो सकता है भाइयों। क्या पता जसप्रीत Bumrah ने प्लानिंग कर ली हो भाई उसको निपटाने की, तो ऐसा भी हो सकता है भाई लोगों।
यस
सबसे पहले तो भाई आ, welcome सब भाइयों का। देखो ये जो नवंबर का महीना है ना, ये बहुत ज़्यादा अच्छा रहता नहीं है हमारे लिए, खास करके पिछले साल से। स्पेशली अगर बात करें सत्रह, अठारह, उन्नीस तारीख की, क्योंकि इसमें ना हम बहुत ज़्यादा उम्मीदों से भरे हुए थे और अचानक से भाई हमारा बहुत ही गंदा कट गया।
अरे भैया फिर से वही बातें, जोश पूरा होना चाहिए।
लेकिन कल से देख रहा हूं भैंस की आंख, इंस्टाग्राम चलाओ दे वो उन्नीस न... भाई एक रील भी, इतनी सारी लड़कियां अच्छी अच्छी रील बनाती हैं, डांस की
हाँ रील कितनी।
हाँ ये
ये वो, भाई मजाल है कल से कोई एक भी रील आई हो किसी लड़की की ना।
<laughs> तेरी है।
कल से बस एक ही रील आई जा रही है, वो जो उन्नीस नवंबर को जो कांड हुआ था, बाकी और कुछ नजर ही नहीं आ रहा है। बट हमें अब आगे बढ़ना है भाई लोगों। देखो यही उन्नीस नवंबर, चलो अब ये उन्नीस नवंबर खत्म हो गई है, बस एक घंटे के बाद बीस नवंबर, उन्नीस, बीस नवंबर चालू हो जाएगी।
यस अब तो हो गई है,
इसी नवंबर के महीने में अगर हम Australia को Australia के घर में भाई लोगों अगर हम ठोक दें तो इससे बढ़िया कुछ हो सकता है क्या?
रगड़ दे हैं, रगड़ दो सीधा।
देखो तैयारियां तैयारियां हो चुकी हैं, ऑलमोस्ट मामला डन हो चुका है। कौन सी ग्यारह खेलेगी वो ग्यारह भी मेरे पास आ चुकी है। देखो अभी बता देता हूं मैं आप लोगों को, ग्यारह कौन सी खेलेगी वो अलग मुद्दा है, अपनी अपनी ग्यारह कौन सी है वो अलग मुद्दा है, और सबकी अपनी अपनी अलग अलग जो है वो हो सकती है।
हाँ ये
लेकिन 22 नवंबर को जब इंडिया उतरेगी ना पहला टेस्ट मैच खेलने, शायद बहुत लोगों को ज्यादा उम्मीद होगी नहीं इंडियन टीम से, बट मुझे दो बंदों से बहुत ज्यादा उम्मीद है। एक्चुअली मैं तीन तीन चार लोगों का नाम लेना चाहता हूं। एक तो बॉलिंग में भाई जसप्रीत Bumrah, एक जसप्रीत Bumrah का स्पेल चाहिए है जो ये उनको बताए, और ये पहले टेस्ट मैच में ही चाहिए ताकि उनकी पांचवें टेस्ट मैच तक फटी पड़ी रहे कि यार जसप्रीत Bumrah है, आधे एक घंटे में लंका लगा सकता है भाई।
हाँ, खौफ बिठा के रखना पड़ेगा,
तो सबसे पहला नाम Jasprit Bumrah. Run ultimately India बना लेगी, कोई शायद Virat बना ले, pant बना ले, जायसवाल बना ले या राहुलिया बना ले, कोई रन शायद हम बना ले, लेकिन एक ऐसा स्पेल चाहिए है जो भाई उम्मीदें बढ़ा दे इस सीरीज में, और वो जसप्रीत Bumrah है।
विकेट लेने वाले।
हमारे हाथ में बॉल है भाई, ऐसा थोड़ी है कि सिर्फ वो हम खाली यूं यूं हवा यूं करके बॉलिंग थोड़ी डालेंगे हम लोग। हमारे हाथ में बॉल है, हमारे बंदे भी विकेट ले सकते हैं, वो अलग बात है हमारे पास शामी नहीं है, वो सारी चीजें ठीक है।
यस,
पैट कमिंस ये कर देगा, हेजलवुड ये कर देगा, वो ये कर देगा, अरे छोड़ो यार कोई बात नहीं भाई, वो जो करेंगे कर देंगे यार, हम भी तो करें, या उन्हीं की उन्हीं की सोचते रहें सिर्फ, ऐसा कुछ नहीं है।
सीधी बात,
मैं आपको बता रहा हूं बराबर फटी पड़ी है इस टाइम पे ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलियन की भी बराबर। अगर हम टेंशन में हैं तो वो भी टेंशन में है, वो कोई पाकिस्तान से नहीं खेल रहे हैं कि बिल्कुल कंफर्टेबल हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं भाई लोगों। नंबर वन, सबसे पहला नाम जिससे बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस हैं बॉलिंग में, वो है जसप्रीत Bumrah भाई लोगों।
Bumrah सही है सबसे ज्यादा तो। यस,
जसप्रीत Bumrah को बहुत ज्यादा सपोर्ट चाहिए है virat kohli से।
और अब तो कप्तान भी रहेगा पहले मैच में, पहले मैच में कप्तान भी रहेगा,
virat kohli की सपोर्ट बहुत ज्यादा चाहिए होगी जस्सी को, क्योंकि वो बॉलर भी है, फास्ट बॉलर भी है और भाई साथ में कैप्टन भी है।
कैप्टन भी रहेगा वो पहले मैच में तो।
तो virat kohli की बहुत ज्यादा यहां पे जरूरत है एज लीडर। सेकंड, दूसरे नंबर पे नाम आता है भाई, देखो बॉलिंग में आप जसप्रीत Bumrah के बराबर किसी को रखते नहीं हो, बट चलो अब आ जाओ बल्लेबाजी पे। सबसे बड़ा नाम virat kohli, अगर उस इंसान ने रन बनाए, अगर वो वहां खड़ा हो गया, उसके बाद तुम देखना बाकी सबके अंदर, मैं आपको सच्ची बता रहा हूं मजाक नहीं, फिर सिराज भी जो है ना, सिराज भी अपना विकेट नहीं फेंकेगा, इतना हौसला आ जाता है पूरी बैटिंग लाइनअप में।
यस यस यस,
एक नाम जिसकी कोई चर्चा नहीं कर रहा और मैं चाहता हूं उसके ऊपर बात हो, वो है यशस्वी जायसवाल। यशस्वी जायसवाल एक ऐसा नाम है भाई जो शायद इस बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी से जब वापस आएगा ना तो सब उसकी बात कर रहे होंगे, लेकिन अभी कोई नहीं कर रहा।
और उसका टाइम भी बहुत अच्छा रहा है, करता भी अच्छा।
सबके सब बात करते हैं Virat की या फिर Rishab pant की। Rishab pant से एक्सपेक्टेशंस इस वजह से हैं और इस वजह से शायद उम्मीद ज्यादा हो रखी है क्योंकि उसने पहले कर रखा है, Virat ने भी पहले कर रखा है, जसप्रीत Bumrah ऑलरेडी करते हुए आ रहा है।
उसने पहले भी करके दिखा रखा है Australia में, पहले कर रखा है Australia में भी।
यशस्वी जायसवाल एक ऐसा नाम है जिसके ऊपर वो वाला प्रेशर नहीं है, लेकिन वो Australia को खोद सकता है भाई, और उससे पूरी पूरी उम्मीद है भाई मेरे को, मेरे को बहुत ज्यादा उम्मीद है।
हम्म,
मैं यहां अब गिल का नाम नहीं लूंगा क्योंकि गिल अवेलेबल नहीं है। पहले खबर आ रही थी कि गिल इंजर्ड हो गया है, मतलब उसका फ्रैक्चर हो गया है।
फिर आई कि फिट हो गया है, फिर आया फिट हो गया,
अब एक दो जगह खबर देखी है, कह रहे जी फ्रैक्चर नहीं हुआ है, बस वैसे चोट लगी है। अच्छा, इन सब में एड़ा बन के पेड़ा खाता रहता है BCCI बैठ के, ये इतनी तकलीफ नहीं लेते, इतनी तकल्लुफ नहीं ले सकते हैं ये।
बता नहीं सकते।
यार एक बंदा ही लगा लो, कोई दस पंद्रह बीस हजार रुपए पच्चीस हजार रुपए में कोई एक बंदा मिल जाएगा, कोई ट्वीट करने वाला ही रख लो यार।
<laughs> जो Final न्यूज़
इन्होंने देवदत्त पडिक्कल को वहां रखा, अभी तक ऑफिशियल नहीं करके बताया इन्होंने। इन्होंने वो शुभमन गिल को हुआ क्या है एक्चुअली में अभी तक एक ट्वीट नहीं करके बता सकते हैं कुछ नहीं। ये मैं सच्ची बताऊं, मुझे ऐसा लगता था पहले कि शायद सूत्रों के हवाले से मूत्र पे हम डिपेंड करते हैं।
छुपन छुपाई खेल रहे ट्वीट मास्टर ट्विटर
मैं आपको सच्ची बता रहा हूं, BCCI खुद सूत्रों के हवाले से चल रही है।
वो खुद नहीं पता।
कब बताओगे, कब बताओगे कि शुभमन गिल को एग्जैक्टली हुआ क्या, कब बताओगे?
अरे भैया
हैं, क्या झाड़ फूंक चल रही है, मेडिकल टीम काम कर रही है, रिपोर्ट आ गई होंगी तो बता कहीं नहीं देते। 22 तारीख को सुबह बताओगे 5:30 बजे।
कि उसके बैक में स्पैज्म आ गया है ये।
देवदत्त पडिक्कल को रखा हुआ क्यों रखा हुआ, कब बताएंगे? कौन बताएगा? कौन बताएगा?
है, जनता ज, जनता जवाब चाहती है।
श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड बताएगा या पाकिस्तान वाले ट्वीट करेंगे या Australia वालों को ही जिम्मेदारी दे रखी है? मैं तो Australia के भी ट्विटर हैंडल चेक कर चुका हूं। मैंने कहा यार क्या पता Australia वाले ही बता दें, Australia वालों भी नहीं बताइए। ऊपर से वो मजे लेने पे लगे हुए हैं हमारे 19 नवंबर के।
हम्म
भाई ट्रॉफी डाल रहे हैं भाई, फोटो डाल डाल के यार चिढ़ा रहे हैं भाई यार। भाई 29 जून को हमने भी इनकी ऐसी तैसी फाड़नी है, ठीक ठीक है ना।
कल तो क्राउड साइलेंट हो गया, ये सारी पोस्ट आती रहती है।
और जब हमने Australia को पेला था ना, हम भी अपने ट्वीट करेंगे भाई उस दिन। और जिस दिन Afghanistan ने पेला था Australia को, वो वाली फोटोज भी डालनी है इनको, कंगारुओं को।
आइए भर भर के
ये जैसे तैसे करके 19 नवंबर झेल लो, इनकी ऐसी की तैसी हम भी पेलेंगे, इनको पूरा पेलेंगे, टेंशन नहीं लेनी तुम लोगों ने।
मिला मौका मिलेगा।
मैं एक बार ग्यारह बता दूं आप लोगों को, ग्यारह बता देता हूं, ग्यारह बता देता हूं।
Let's see
आज ज्ञान थोड़ा कम रखेंगे। मैं आप लोगों को दो ग्यारह दे रहा हूं, एक मेरी, एक जो अभी ट्रेनिंग देख के बातचीत सुन, मतलब जो लक्षण देख के यार सिंपल भाषा में बात करते हैं ना, अभी मुझे वहां से जो लक्षण दिखाई दे रहे हैं उसके हिसाब से कौन सी ग्यारह खेलेगी वो बता देता हूं, और मेरी ग्यारह क्या है वो बता देता हूं।
टू इलेवेंस कि वो क्या खिलाने वाले हैं।
इधर आप एक लड़के का फोटो देख रहे होंगे, इनका नाम है अभिमन्यु ईश्वरन, ठीक है, अभिमन्यु ईश्वरन इनका नाम है।
हम्म हम्म अच्छा प्लेयर
अगर ये लड़का पहले टेस्ट मैच में नहीं खेला ना,
तो
ठीक है कोई बात नहीं, फिर दूसरे तीसरे चौथे पांचवें में खेल लेगा, उसमें क्या है, कभी भी जरूरत पड़ सकती है कि यंगस्टर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हर बार थोड़ी होता है कि जोशीले जोशीले में पता नहीं क्या क्या बात करके चले जाओ, कोई बात नहीं, फिर मौका मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
बोला कुछ घुमा के बोलने वाले
पता क्या होता है भाई, देखिए घूम फिर के बात आ जाती है, आईपीएल की टीम होनी बहुत जरूरी होती है आपके पास। अगर आपके पास आईपीएल की टीम नहीं है तो वो दबाव नहीं बनता है, वो प्रेशर नहीं बनता है, वो दबदबा बन नहीं बनता है। फेयर है अनफेयर है, ये फैसला तुम लोगों ने करना है भाई लोगों। On a very serious note, मैंने अभिमन्यु ईश्वरन पे बहुत बात की है। अगर उसको पहले मैच में मौका नहीं मिला, Rohit Sharma है नहीं उसके बावजूद भी, शुभमन गिल नहीं है उसके बावजूद भी, स्क्वाड में बैकअप ओपनर आपका अभिमन्यु ईश्वरन था।
मिल सकता है मौका नहीं भी।
इंडिया ए Australia ए के दो मैचेस होते हैं, वहां अभिमन्यु ईश्वरन कंप्लीटली फेल होता है, Ruturaj Gaikwad बिल्कुल फेल हो जाते हैं, साई सुदर्शन और देवदत्त पडिक्कल रन बनाते हैं। उसके बिहाफ पे इन्होंने देवदत्त पडिक्कल को रख लिया क्योंकि उसका पहले डेब्यू हो रखा है, कोई दिक्कत नहीं, ओके रिपोर्ट है। लेकिन अगर वही क्राइटेरिया था तो फिर टीम एक हफ्ते लेट अनाउंस की जा सकती थी बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए। लेकिन अभिमन्यु ईश्वरन से पहले अगर देवदत्त पडिक्कल खेल जाता है, उसका डेब्यू हो रखा है, ये लॉजिक मैं मानता हूं, लेकिन मैं बात कर रहा हूं जब बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए स्क्वाड अनाउंस किया था, मेरे हिसाब से अभिमन्यु ईश्वरन को खेलना चाहिए। और मैं बार बार ये बात बोल रहा हूं, आज लास्ट बार ये बात बोल रहा हूं, कल से पहले टेस्ट मैच के बाद मैं कभी ये बात नहीं बोलूंगा, मैंने बात ही नहीं करनी फिर अभिमन्यु ईश्वरन की, उसके बाद बात ही नहीं करनी है। चलो जी, अब मैं आप लोगों को 11 दे देता हूं।
प्लेइंग 11
सबसे पहले फेयर है अनफेयर है, ये एक बार आप लोग लिख दें। अगर अभिमन्यु ईश्वरन को मौका नहीं मिलता है तो क्या ये फेयर है, आ, क्या ये अनफेयर है? एक बारी जरा ये आप लोगों ने सबने इकट्ठे एक बारी ये बताना है और अपने अपने मैसेज कंटिन्यू रखने हैं, बाकी किसी के भी नाम को इधर उधर कुछ भी स्पैम नहीं करना है, क्योंकि जो गधेड़े होते हैं ना वो पहचाने जाते हैं।
फिर किसको खिलाएंगे एज एन ओपनर? क्योंकि सुनने में तो केएल राहुल का आ रहा है ओपनर, केएल राहुल का सुनने में आ रहा है।
मैंने कल भी एक बात बोली थी और अभी भी ये बात बोल रहा हूं, फेयर है या अनफेयर है ये आप लोगों ने बात बता देनी है, ठीक है।
हाँ ये
वीडियो हमारा बहुत लंबा हो सकता है, जाहिर सी बात है तीन साढ़े तीन घंटे का चला जाता है वीडियो, साढ़े तीन का, तो बाद में जैसे वीडियो खत्म होता है कम से कम दो या तीन घंटे के अंदर अंदर चैप्टर डाल दिए जाते हैं, ताकि सहूलियत हो जाए भाई लोगों को, जो जो भी बात सुनने वाली होती है वो चैप्टर में डाल दिए जाएंगे। Thank you so much. तो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि फेयर है, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं अनफेयर है, चलो कोई बात नहीं, मतलब आगे से फिर बात मत करना भाई, डोमेस्टिक का प्लेयर ये वो रिस्पेक्ट वगैरह ये सारी बकवास फिर करनी नहीं है, क्योंकि फिर ये बकवास हो जाएगी। सबसे पहले टीम सुन लो भाई, सबसे पहले टीम सुन लो कि कौन सी टीम खेलेगी। अभी तक मुझे कौन सी टीम के लक्षण दिख रहे हैं खेलने के।
दिख रहे हैं खेलने के
यशस्वी जायसवाल, राहुल, यशस्वी जायसवाल और राहुल ओपन करेंगे भाई।
एज एन ओपनर ओपन करेंगे।
देवदत्त पडिक्कल नंबर तीन पे, अभी जो वहां से सारी चीजें समझ में आ रही हैं देख के।
सूत्रों के हवाले से, सूत्र
virat kohli, Rishabh pant, ध्रुव जुरेल, रविंद्र jadeja, नीतीश रेड्डी, राणा या कृष्णा, इसमें कंफ्यूजन है अभी। I hope कि ये 21 तारीख को कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी।
नीतीश रेड्डी राणा,
सिराज और Bumrah, ये टीम है जो शायद खेल सकती है।
Bumrah,
दोबारा रिपीट कर देता हूं, यशस्वी जायसवाल, राहुल, पडिक्कल, Virat, pant, जुरेल, jadeja, रेड्डी, कृष्णा या फिर राणा, सिराज और Bumrah, ठीक है।
अश्विन नहीं, मतलब अश्विन नहीं, मतलब स्पिनर एक ही मतलब
मेरी टीम क्या है, मैं अपनी टीम बता देता हूं एक बारी। यशस्वी जायसवाल, अभिमन्यु ईश्वरन, केएल राहुल, virat kohli, pant, जुरेल, jadeja, रेड्डी, आकाशदीप, सिराज और Bumrah. चाह के भी हम लोग दो स्पिनर नहीं खिला पा रहे यहाँ पे, क्योंकि jadeja को अभी जो प्रैक्टिस वहां से विजुअल आ रहे हैं, jadeja भाई बैटिंग की बिल्कुल बैट्समैनों की तरह, मतलब सीरियस हो गए, जो प्रॉपर बैट्समैन होते हैं उस तरीके से प्रैक्टिस चल रही है।
नहीं खिला पा रहे हैं, कंडीशंस की बात होती है,
तो यहां पे अश्विन कैसे डालें और वाशिंगटन सुंदर को किस तरीके से खिलाएं, अगर ये आइडिया किसी के पास है तो बता देना।
मुश्किल रहेगा वो तो फिर तो
मुझे जहां तक लगता है, देखो रेड्डी को खिलाना पड़ेगा तुमको, क्योंकि
एक पेसर चाहिए होगा।
एक फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर तो चाहिए।
पेसर की बात आती है, यस। हम्म हम्म हम्म। ये चीज़, क्योंकि वहां पर फास्ट बॉलर ज़्यादा चाहिए होते हैं Australia विकेट्स पे। और दूसरी बात आ जाती है कि रेड्डी खेल सकता है या हर्षित राणा, तो मुझे लगता है रेड्डी को प्रेफरेंस देंगे अगर वो सीमर को लेंगे, क्योंकि वो ऑलराउंडर भी हो गया, बैटिंग भी कर लेता है। और हाँ, अभी अब, अब जो भाई ने टीम बताई उसमें आपने देखा कि के एल राहुल को वन डाउन बताया और अभिषेक वो ईश्वरन को ओपन बताया। और जो लग रहा है लक्षण, वो बहुत टाइम से ये सुनने में आ रहा है कि के एल राहुल ओपन करेगा उसके साथ यशस्वी जायसवाल के साथ।
यशस्वी।
लेकिन देखना दिलचस्प रहेगा कि राहुल ओपन करता है। राहुल भी लाइक मुझे तुम टीम में खिला लो, तुम कहीं भी खिला लो, तुम खिला तो लो भाई यार, सच में मतलब एक प्लेयर की पोजीशन फिक्स ही नहीं हो पा रही है इनसे। ये उसको ऐसे यूज करते हैं, वो कर लेगा, वहां जगह नहीं बनी, अरे उसको बुला ले, वो नहीं होता एक बंदा ऑफिस में कि कोई भी काम करा लो उससे, तो वो ये वाली बात आती है।
<laughs> राहुल को।
और जबकि मुझे लगता है हर एक प्लेयर का एक स्पेसिफिक पोजीशन होनी चाहिए। और यहाँ पर डेब्यू पडिक्कल का होता, वो डेब्यू तो हो रखा है, मुझे लगता है कि ईश्वरन को अगर खिला लेंगे तो बेटर रहेगा। और के एल राहुल को वन डाउन लेके आ जाओ, वो थोड़ी पारी संभाल सकता है वहाँ से भी। Let's see क्या होता है, क्योंकि क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होने वाली हैं अभी। अभी तक हमारी प्लेइंग इलेवन फिक्स नहीं है, अभी तक हमें ये नहीं पता कि गिल को क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। बीच में सुनने में ये भी आ रहा था कि Rohit Sharma और शमी दोनों जाएंगे, फिर ये हो गया कि नहीं शमी को, शमी नहीं जा रहा है, तो पता ना भैया BCCI ना, मुझे लगता है BCCI सीधी सीधी खबर नहीं देती, वो भी सोचते हैं अफवाहें उड़ने दो जो उड़ रही है।
कि हाँ।
मिलते हैं आपसे कबड्डी के साथ, बाय बाय, टेक केयर।